हाय फ्रेंड्स, आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ ये बहुत ही टेस्टी, दिखने में भी कितनी टेस्टी लग रही है ऐसी चटनी और खाने में भी बहुत अच्छा लगता है। इसको बनाने के लिए यहाँ मैंने लिया है टमाटर, हरी मिर्ची, प्याज, लहसुन, कड़ी पत्ता, मूंगफली, इमली थोड़ी सी और तड़के के लिए मैंने यहाँ लिया है कड़ी पत्ता, खड़ी लाल मिर्च, उड़द की दाल और थोड़ा सा राई। चलिए अब हम इसको बनाते हैं। इसे बनाने के लिए यहाँ मैंने कढ़ाई में थोड़ा सा तेल ले लिया है। इसमें हम थोड़ा सा जीरा डाल देंगे, ये ऐसे ऐसे चटक जाएगा। फिर हम इसमें डालेंगे मूंगफली, थोड़ी सी मूंगफली डालेंगे, इससे फ्लेवर बहुत अच्छा आता है और चटनी हमारी थिक बनती है। तो इसको अच्छे से सौटे कर लेंगे, ये थोड़ा सा लाइट ब्राउन हो जाएगा तब हम इसमें जो टमाटर प्याज हमने काट के रखे थे वो हम डालेंगे और उसको भी पकाएंगे। ये देखिए मिक्स करते हुए पकाएं। हल्के से क्रैक आना स्टार्ट हो चुका है मूंगफली में। ये देखिए मूंगफली हल्की चटक चुकी है। अब हम इसमें डालेंगे कड़ी पत्ता, प्याज, लहसुन, टमाटर, हरी मिर्च, टमाटर और ये इमली का टुकड़ा। इमली के टुकड़े डालने से भी अच्छा फ्लेवर आएगा और खट्टा खट्टा बनेगा ये चटनी, जो खाने में बहुत टेस्टी लगेगी। ये मेरी वन ऑफ द फेवरेट चटनी है साउथ की। मैं इसको इतने बार बना चुकी हूँ, सबको बहुत पसंद आती है ये चटनी। तो आप भी, आप भी इसको ज़रूर एक बार बनाएं। ये स्वाद अनुसार नमक डाल देंगे, थोड़ा सा हल्दी पाउडर, इससे कलर बहुत अच्छा आएगा, और थोड़ी सी लाल मिर्च पाउडर। इसको अच्छे से हमको ढक के पकाएंगे, थोड़ा ये सॉफ्ट हो जाए तब तक। थोड़ा सा मैंने धनिया पाउडर भी इसमें ऐड किया है। इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे और इसको हम ढक के पाँच मिनट के लिए पकाएंगे, बट हम बीच-बीच में इसको चलाते हुए पकाएंगे ताकि ये कढ़ाई से ना लगे, जल ना जाए, इसलिए हम इसको ढक के पाँच मिनट के लिए पकाएंगे। पाँच मिनट हो चुके हैं, ये देखिए अच्छे से सॉफ्ट हो चुका है। अब हम फ्लेम को ऑफ़ कर देंगे और इसको पूरा ठंडा होने देंगे, तब हम इसको ग्राइंड करेंगे। ये देखिए ठंडा हो चुका है। अब हम इसमें जार में थोड़ा सा पानी डालेंगे, क्योंकि ये बहुत थिक है तो इसलिए थोड़ा सा पानी डाल के इसको ग्राइंड कर लेंगे। ये देखिए कितनी अच्छी बनी है चटनी। अब हम इसके लिए तड़का बनाएंगे। ये जो मैंने तड़का के लिए आपको दिखाया था वो तड़का लगा देंगे। थोड़ा सा तेल में इसको सबको डाल के, ये देखिए तड़का लगा दिया। इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। ये बहुत ही टेस्टी लगता है फ्रेंड्स, एक बार आप इसको ज़रूर बनाना।
अच्छे से इसको मिक्स कर लेंगे ताकि इसके जो तड़का का जो फ्लेवर था वो सब चटनी में मिक्स हो जाए। ये खाने में बहुत ही टेस्टी लगता है फ्रेंड्स, तो एक बार आप इसको ज़रूर बना के मुझे कमेंट करना कि कैसी लगी। ये देखिए कितनी टेस्टी बनी है चटनी। तो चलिए हम डोसा बनाने की तरफ चलते हैं। डोसा बनाने के लिए यहाँ मैंने लिया है मोटा वाला चावल, जो इडली का मिलता है ना, वो, वो मोटा वाला चावल लिया है। आधा कप उड़द की दाल और आधा चम्मच मेथी के दाने। तो इन सबको हम अच्छे से वॉश कर लेंगे। मैंने दो से तीन बार इसको अच्छे से वॉश कर लिया है। फिर इसमें पानी डालेंगे और इसको हम पाँच से छः घंटे के लिए ढक के रेस्ट करने के लिए देंगे ताकि ये अच्छे से भीग जाए और हमको पीसने में आसानी हो। पाँच से छः घंटे हो चुके हैं। ये देखिए चावल दाल अच्छे से फूल चुके हैं। तो हम इसको पीस लेते हैं। पानी का इस्तेमाल हम बहुत कम करेंगे। अगर आपको पीसने में दिक्कत हो रही है तो थोड़ा सा पानी ऐड करें, बट ज़्यादा ना करें। इसी से आप इडली भी बना सकते हैं। तो ये देखिए थिक पेस्ट बन चुका है। अब हम इसको ढक के रख देंगे बारह घंटे के लिए ताकि अच्छे से फूल जाए। ये देखिए कितने अच्छे से एकदम जालीदार बना है। ये अच्छे से फूल चुका है और फर्मेंट हो चुका है। तो इसको हम एक बार अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। फिर इसके बाद हम डोसे के लिए जितनी हमको कंसिस्टेंसी चाहिएगी हम उसके अकॉर्डिंग पानी डालेंगे, क्योंकि ये अभी बहुत गाढ़ा पेस्ट है तो इतना गाढ़ा हमको बैटर नहीं चाहिए, हमको पतला बैटर चाहिए। तो पानी डालेंगे थोड़ा थोड़ा करके, एक साथ पानी बिल्कुल ना डालें, थोड़ा थोड़ा करके पानी डालें। थोड़ा थोड़ा पानी करके इसको चला के देखेंगे ना तो आपको पता चल जाएगा कि कितने पानी की नीड है। तो ऐसे ही आप करें, थोड़ा थोड़ा पानी करके इसकी कंसिस्टेंसी को हम परफेक्ट करेंगे, अच्छे से मिक्स कर लेंगे। ये देखिए मैंने दूसरे बाउल में ट्रांसफ़र कर लिया है थोड़ा सा बैटर, और हम इसमें थोड़ा पानी ऐड करके डोसे का बैटर बना लेंगे। अच्छे से मिक्स कर लेंगे। ये देखिए बिल्कुल परफेक्ट रेडी है हमारा डोसे का बैटर। ऐसे ही होना चाहिए, ना ज़्यादा गाढ़ा और ना बहुत ज़्यादा पतला, बिल्कुल बिल्कुल परफेक्ट है। पैन गरम कर लेंगे, पैन में हम थोड़ा सा ऑयल डालेंगे। फिर इसके बाद हम इसको टिश्यू से अच्छे से पोंछ लेंगे। फिर हम थोड़ा थोड़ा करके बैटर डालेंगे, थोड़ा बैटर डालें। फर्स्ट डोसा ख़राब होगा फ्रेंड्स, नो प्रॉब्लम, आप इसको हटा लेंगे। अब देखिए नेक्स्ट बनाएंगे। ये देखिए कितना अच्छा बना है। अब हम इसको थोड़ा सा ये जब हो जाएगा तब इसमें ऑयल डाल देंगे। अब हमको कुछ भी नहीं करना है, हाई फ्लेम पे इसको पकाते रहेंगे। जैसे ये पकता जाएगा वैसे ही ये किनारे छोड़ना स्टार्ट कर देगा अपने आप, तब हम इसको पलटेंगे। ये देखिए किनारे छोड़ना स्टार्ट हो चुका है। अब हम इसको पलट देंगे।
और दो मिनट के लिए, दो सेकंड के लिए हम दूसरे साइड से पकाएंगे। देखिए बिल्कुल परफेक्ट डोसा और चटनी बनके बिल्कुल रेडी है। आप इसको गर्मा गर्म सर्व करें, खाने में बहुत ही टेस्टी लगेगा। तो आपको ये रेसिपी कैसी लगी मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना फ्रेंड्स। ये मैंने बहुत मेहनत से वीडियो बनाया है, तो आपका एक लाइक, एक कमेंट मुझे बहुत मोटिवेट करता है। तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए। मिलते हैं नेक्स्ट रेसिपी के साथ। Thank you for watching.